माननिय आतशी मारलेना जी को बहुत बधाई कि आज उनकी पाटी ने उनका चैन करा है अगले मुख्यमंतरी बनने के लिए लेकिन आज उनका बयान सुनकर मुझे बहुत निराशा हुई एक महला होने के नाते भी और दिल्ली का वासी होने के नाते भी उन्होंने कहा कि दिल्ली का मुख्यमंत्र एक ही है और वो है अर्विंद केजरिवाल तो मैं पूछना चाहती हूँ आतिशी जी से अभी तो उन्होंने संबधानिक पद की शपद भी ग्रहन नहीं करी है तो क्या वो केवल पद ग्रहन करेंगी डायत्व नहीं ओटेंगी क्या क्या अब माननिय अर्विंद केजरिवाल जी सकता भूगेंगे बिना किसी जिम्मेदारी की इसका अर्थ है आमादमी पार्टी ने जो यहां पर एक दशक से सकता भूगी है लेकिन किसी पर प्रकार का काम नहीं करा है दिल्ली की जनता के लिए इसका अर्थ है कि वो जो करना चाहती हूं कि यदि आप चाहते कि दिल्ली में सुधार हो सडख पानी बिजली शुइच ड्रेनेज जैसी मूल सुविधाओं में सुधार हो तो आने वाले चुनाव में भाजपा की डबल एंजिन की सरकार का चायन करिए ताकि दिल्ली भी प्रगती के पत पर अग्रस कि यहां पर आप देखिए एक दशक सक आम आदमी पार्टी की सरकार है लेकिन सडख पानी बिजली शुइच ड्रेनेज की क्या जरजर हालत है दिल्ली में कई जगे तो आप देखिए पीने के पानी में सुइच का पानी मिक्स होकर कंटैमिनेट होकर आ रहा है सड़कों की इतनी बुरी हालत है और यहां पर इन्होंने एक दशक से नालों की सफाई नहीं कराई है दिल्ली कब तक दंश सहती रहेगी आम आदमी पार्टी के तूटे हुए वादों का इस देश की विभिन कचेहरियों ने बार बार यह पाया है कि अर्वेंद केजरिवाल जी किंग पिन है शराब घोटा लेके 90 से 100 करोड रुपे के किक बैक्स लिए गए थे ताकि उसका दुरुपयोग होस्ट के आम आदमी पार्टी की गचविधियों के लिए गवाच चना सरिवाल जी की स्कैम में सनलिप्तिता को देखते हुए सरवोट चिन्यायाले ने बहुत ही स्ट्रिक्ट और स्ट्रिंजंट बेल कंडिशन लगाई थी जहां पर उनको रोका गया था ना तो वो किसी फाइल पर साइन कर सकते हैं ना ही वो सीम के सेक्रिटेरियट जा सकते हैं तो इतना जरूर कहूंगे आमादमी पार्टी को आपको भजपा पर विश्वास नहीं होगा शायद इंवेस्टिकेटिंग एजन्सी पर विश्वास नहीं होगा लेकिन कोट के निश्पक्षपता पर तो है ना यह तो कचेहरियों का ओर्डर है जो कहता है कि माननिया